Hi guys, welcome to IAS Point. This is Aditi Pandey. So today we discuss some important questions related to lesson 6 of geography. Okay? तो ज्योग्राफी के लेसन 6 को हमने अच्छे से पढ़ लिया है, आप सभी ने पढ़ लिया है। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप पिछली वीडियो देख सकते हैं। कल से हमने क्वेश्चन स्टार्ट किए हैं, तो दो तीन दिन पहले का आप वीडियो देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। ओके, और अगर आपने समझ लिया है तो बहुत अच्छी बात है। आप इन क्वेश्चंस को देखिए और इनका आंसर देने की कोशिश कीजिए। आप कमेंट में भी लिख सकते हैं या फिर आप कॉपी लेके बैठ जाइए, वहाँ लिखिए और कमेंट में बताइएगा कि आपके आंसर सही है या फिर गलत। ओके, तो और हाँ, एक और काम करना है वीडियो स्टार्ट करने से पहले, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, कि आप सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि अगर इसके आगे की क्वेश्चंस की वीडियो आएंगी तो आपको पता नहीं चलेगा अगर आपने अचानक से खोला है। और अगर आप हमारे सब्सक्राइबर हैं पहले से तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको अच्छी लगे तो। ओके, तो नेक्स्ट है, मतलब पहला क्वेश्चन है हमारा, जैविक क्रियाएं किस मृदा निर्माण में सहायक होती हैं? सॉरी, किस प्रकार ये मृदा निर्माण में सहायक होती हैं? तो देखिए, जैविक क्रियाएं क्या होती हैं? जो कि जीवों से जुड़ी हुई होती हैं, एनिमल से, ठीक है। जैसे इंसान जन्म लेता है, उसकी मृत्यु होती है, उसकी बॉडी को जब हम दफनाते हैं तो उसका अपक्षय होता है। उसी तरीके से मिट्टी में बहुत सारे कीड़े मकोड़े ये सब रहते हैं। जब वो मरते होंगे तो उनकी बॉडी उसी के अंदर अपक्षय होती होगी, ठीक है। तो जब वो अपक्षय हुई तो कुछ मात्रा मतलब बढ़ी ना मिट्टी की, कुछ मात्रा ऐड हो रही है उन जीवों के शरीर से, जो अपक्षय हो रहा है पदार्थ वो ऐड हो रहा है, तो वो अनेक मतलब अलग तरह की मिट्टी का निर्माण करेंगे। तो इसलिए ये मृदा निर्माण करने में सहायक होते हैं, ठीक है। और भी कई सारे जानवर हैं जो मिट्टी के नीचे रहते हैं और जिनका मृदा निर्माण की जो प्रक्रिया है इसमें बहुत अधिक महत्व है, जैसे कि चींटी, दीमक, केचुए, कृतंक इत्यादि। चट्टानों के अपक्षय की रासायनिक प्रक्रिया कितने प्रकार की हो सकती है, समझाइए। तो जो चट्टान है उनका अपक्षय होता है, ठीक है, वो कई सारी प्रक्रियाओं के द्वारा होता है, पर इसमें कौन सा पूछा है? रासायनिक प्रक्रिया। रासायनिक प्रक्रिया कितने प्रकार की होती है? तो रासायनिक प्रक्रिया जो है वो तीन प्रकार की होती है, सॉरी चार प्रकार की होती है, ठीक है। क्या क्या इंक्लूड करती है ये? विलयन, कार्बोनेशन, जल योजन और ऑक्सीकरण।
अब हम समझेंगे कि विलयन क्या होता है। आप सभी जानते हैं विलेय और विलायक के घोल को हम विलयन कहते हैं, ठीक है। लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं अपक्षय से जुड़े हुए विलयन को। अपक्षय यानी कि जो चीज़ अलग हो रही है, ठीक है। अपक्षय को हमने पढ़ा था ना, पृथक होना, तो अलग होने वाली चीज़ में हम विलयन को पढ़ रहे हैं, तो इसमें विलेय और विलायक नहीं आएंगे। इसमें क्या आएगा कि चट्टान में मौजूद कई प्रकार के जो खनिज हैं, जब वो जल में घुल जाते हैं, जैसे कि नाइट्रेट सल्फेट हो गया या फिर पोटेशियम हो गया, इस तरह वर्षा की जलवायु में ऐसे खनिजों से युक्त शैलें अपक्षयित होती रहती हैं। जैसे कभी कभार कहते हैं ना हम कि पानी भी पत्थर को काट देता है, तो कई देर तक यदि पत्थर से पानी होकर गुजर रहा है तो उसका कुछ जो भाग है वो क्षय होता है, ठीक है। तो उसे हम, उसे भी हम अपक्षय के श्रेणी में रखते हैं और उसे विलयन अपक्षय कहते हैं, ठीक है। दूसरा है कार्बोनेशन। कार्बोनेशन क्या होता है? वर्षा के जल में घुली हुई कार्बन डाइऑक्साइड से कार्बोनिक एसिड यानी कि कार्बोनिक अम्ल का निर्माण होता है, ठीक है। यह अम्ल जो है ये चूना युक्त चट्टानों को घुला देता है। हम्म? तीसरा है जल योजन। कुछ चट्टानें जैसे कि कैल्शियम सल्फेट, ये जो चट्टानें होती हैं ना, ये जल को एब्जॉर्ब करती हैं यानी कि सोख लेती हैं। और जब कोई भी मान लीजिए एक मिट्टी का आपने ढेला लिया, ठीक है, आपने उसके ऊपर पानी डाल दिया, कुछ देर बाद आप देखेंगे वो मिट्टी गीली हो जाएगी। जितनी वो हार्ड थी, मतलब जब उसमें आपने पानी नहीं डाला था तो काफ़ी ज़्यादा हार्ड था, ठीक है, लेकिन जब आपने उसमें पानी डाला तो सॉफ्ट हो गया और वो कुछ देर में अपने आप ही टूट जाएगी, बिखर जाएगी। तो क्यों? क्योंकि वो जल को एब्जॉर्ब कर रही है, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ चट्टानों के साथ भी होता है जो कि कैल्शियम सल्फेट युक्त जल को एब्जॉर्ब करती हैं और फिर फैल के कमज़ोर हो जाती हैं और टूट जाती हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि अपक्षय को टूटना, पृथक होना, अलग होना, ये सारी क्रियाओं को ही हम अपक्षय कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से अपक्षय की क्रिया होती है। नेक्स्ट है हमारा ऑक्सीकरण। इसे आप इंग्लिश में ऑक्सीडेशन भी कहते हैं। तो ऑक्सीकरण की एक महत्वपूर्ण इम्पॉर्टेंट मैंने आपको उदाहरण दिया था, क्या था ये? लोहे पे जंग लगना। क्यों लगता है? ऑक्सीकरण की प्रक्रिया के कारण, ठीक है।
क्यों ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो लोहा है वो एक प्रकार की चट्टान है, ठीक है, जो ऑक्सीजन गैस के संपर्क में आता है तो ऑक्सीडेशन होता है, जिसके कारण ऑक्सीजन युक्त जो जल है वायुमंडल में पाई जाती है ना, ऑक्सीजन युक्त जल, उसी के मिलने से यह ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होती है और जो लोहा है उस पर जंग लग जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भौतिक अपक्षय क्या है और यह कितने प्रकार के होते हैं? तो देखिए, भौतिक अपक्षय जो है उसके कारण चट्टान छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं, जिनके लिए कई सारे बल भी इम्पोर्टेंट है, मतलब जिनके लिए कई सारे बल, जो बल हैं वो कारण साबित होते हैं। कौन-कौन से हैं वो? गुरुत्वाकर्षण बल, तापक्रम में परिवर्तन, शुष्क एवं आर्द्र परिस्थितियों का अदल बदल कर आना जैसे कारक जो हैं ये इस चीज़ के लिए जिम्मेदार होते हैं। ठीक है, तो मैंने आप लोगों को जैसे बताया कि ऑक्सीकरण की जो प्रक्रिया है, जो कि लोहे पे जंग लगने वाली जो क्रिया है, वो इसलिए होती है। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अब भौतिक अपक्षय। ठीक है, तो भौतिक अपक्षय के कारण चट्टानें जो होती हैं वो छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाती हैं, जिनके लिए गुरुत्वाकर्षण बल हो गया, तापक्रम में परिवर्तन हो गया। जैसे कि जो भौतिक अपक्षय, जो भौतिक क्रियाएं हो रही हैं उनके कारण जब चट्टानें टूटती हैं तो बल ही आप लगाएंगे ना किसी चीज़ को। अगर आपको तोड़ना है, उसको आपके आपको उसकी शेप को चेंज करना है तो आपको प्रेशर लगाना पड़ेगा, यूज़ करना पड़ेगा। आप उस पर मारेंगे या फिर उससे फेंकेंगे कहीं तो वो टूटेगा। और नेक्स्ट है तापक्रम में परिवर्तन। हाँ, तो जब ताप में भी परिवर्तन होता है तो भी होता है, जैसे कि ठंडी का मौसम है, ठीक है, मान लीजिए कोई सीमेंट आपने घोल के रख दिया, जब घर बन रहा होता है तो मोस्टली लोग सीमेंट घोल के रखते हैं, रखते हैं ना, तो फिर कुछ देर के लिए हम उसे छोड़ देते हैं। यदि वही चीज़ें गर्मी में हो तो काफ़ी जल्दी जम जाती हैं, लेकिन अगर आप बरसात में कोई घर बना रहे हैं तो बहुत धीरे-धीरे सूखेगा। तो इसका यही अर्थ हुआ कि जो तापक्रम है यानी जो तापमान है वो उसके ऊपर असर डालता है, उसके लिए जिम्मेदार होता है। तो अपक्षय की प्रक्रिया भी ऐसी ही है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? शुष्क एवं आर्द्र परिस्थितियों का अदल बदल कर आना जैसे कारक जिम्मेदार हैं। ये भी तापमान से ही संबंधित है कि परिस्थितियाँ कैसी हैं, शुष्क हैं या फिर आर्द्र हैं, नमी है वायुमंडल में या फिर नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है अब इसमें हम कई सारे निम्न प्रकार से ये कंप्लीट होता है, जैसे भार विहीनीकरण, तापक्रम में परिवर्तन, हिमकरण एवं तुषार वेंजिंग, लवण अपक्षय और जैविक अपक्षय। जैविक अपक्षय मैंने आप लोगों को बताया है, लवण अपक्षय भी आप समझ चुके हैं। भार विहीनकरण होता है, भार को जब हटाना हो, बहुत अधिक भार हो किसी चीज़ का, तो वो जल्दी अपक्षय नहीं होती, बहुत धीरे धीरे उसका अपक्षय होता है। जैसे पहाड़ है, अब आप सोचेंगे पहाड़ मिट्टी में कब परिवर्तित होगा, तो उसमें बहुत साल लग जाते हैं ना, हज़ारों साल लग जाते हैं उस क्रिया को होने में। और तापक्रम में परिवर्तन हमने देख लिया है। और हिमकरण, जैसे ग्लेशियर्स का एक तरह से जब ग्लेशियर्स पिघलते हैं तो वो भी तो एक अपक्षय हो रहा है ना। ग्लेशियर्स बड़े-बड़े होते हैं और वो छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित होते हैं, फिर वो पानी में मिल जाते हैं, फिर वो बर्फ़ पिघल जाते हैं, तो ये भी एक तरह का अपक्षय ही है। नेक्स्ट देखते हैं, ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अपक्षय की निम्नलिखित प्रक्रियाओं को सहचित्र समझाइए। ठीक है, तो अपक्षय की तीन बहुत सी इंपॉर्टेंट क्रियाएं हैं, कौन सी हैं? अपशल्कन, संकुचन एवं विस्तारण, और तीसरा क्या है? हिमकरण। तो चलिए देखते हैं इसे आप किस तरीके से चित्र में दर्शाएंगे। देखिए पहला है अपशल्कन। ठीक है, तो बस एक पत्थर बना देना है और उसके आगे पीछे पत्थर लगा के आप दिखा दीजिएगा कि अपशल्कन की क्रिया है। ठीक है, जैसे रुक के दिखाते हैं, ये मान लीजिए आपने इस तरह के पत्थर बनाए और उसके आगे पीछे पत्थर बनाए। जब इस पत्थर को आप कई दिनों तक छोड़ देंगे जहाँ बारिश होगी इत्यादि, ठीक है, तो इस पे कुछ जीव जन्म लेंगे। ठीक है, छोटे-छोटे जीव, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उत्पन्न होंगे, फिर उनकी मृत्यु भी होगी, होगी ना, कुछ काई भी जमेगी, थोड़े बहुत घास भी निकलेंगे जो ख़त्म होंगे, तो मिट्टी की एक लेयर उसके ऊपर बन जाएगी। फिर उसके ऊपर भी किसी न किसी का जन्म होगा, फिर उस पर एक मिट्टी की लेयर बनेगी। तो ऐसे कई सालों तक करते रहने के पश्चात मिट्टी की एक मोटी लेयर उस पर से बनेगी, फिर वो धीरे-धीरे क्षय होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्या था? संकुचन एवं विस्तारण। संकुचन एवं विस्तारण क्या होता है? देखिए, जब हम कोई, मान लीजिए ये पत्थर है, ठीक है, ये झरने के नीचे एक पत्थर है और यहाँ से पानी बह रहा है, कई दिनों तक बही बहेगा तो इसका संकुचन हो जाएगा ना, जो ये पत्थर है ये छोटा होने लगेगा क्योंकि पानी बह रहा है जो उसके पत्थर के किनारे से क्षय करते हुए पत्थर को काट रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है तापमान में परिवर्तन में चट्टानों का अपक्षय। तो कुछ तापमान में ऐसे परिवर्तन भी होते हैं जिनके कारण चट्टानों का अपक्षय होता है। लोग कहते हैं ना, यदि आपने बहुत गर्मी में घर बनवाया और उसे अच्छे से पानी नहीं देंगे तो दरारें पड़ जाती हैं दीवारों में, तो आपने वो देखा होगा। ठीक है, तो आप ऐसी चट्टान बना सकते हैं और उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं।
अब इसका उत्तर हम किस तरीके से लिखेंगे रिटर्न में? अपशल्कन। अपक्षय की इस प्रक्रिया में चट्टानों की परतें प्याज के छिलके की तरह उतरती हैं। ऐसा गुंबद आकार की भूआकृतियों में मोस्टली होता है। अब कोई बड़ा पत्थर है गोल सा एकदम मान लीजिए, आप सोचेंगे कि वो आधा आधा एकदम एक बार में अपक्षय हो जाए, तो ऐसे तो नहीं होगा ना। ऊपर की धीरे धीरे परतें उसकी छूटेंगी, फिर ऐसे करके बहुत धीरे धीरे उसका अपक्षय होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? संकुचन। शैलों में मौजूद खनिज तापमान बढ़ने से फैलते हैं एवं तापमान कम होने से सिकुड़ते हैं। इस प्रक्रिया से शैलें कमज़ोर होकर टूट जाती हैं। हाँ, तो संकुचन एवं विस्तारण जो शैल होते हैं, यदि तापमान बढ़ जाता है, उनमें जो खनिज उपस्थित हैं, यदि तापमान बढ़ गया तो वो फैल जाएंगे, जिससे जो चट्टान है वो दूर दूर चली जाएंगी, उनका अपक्षय हो जाएगा। यदि तापमान कम हो जाएगा तो वो सिकुड़ जाएंगे, जिससे कि शैलें कमज़ोर पड़ जाती हैं और बार बार ऐसे करने से वो टूट जाती हैं। तीसरा है हिमकरण तुषार वेंजिंग। शैलों की दरारों में जल भर जाता है एवं तापमान गिरने से जल हिम में परिवर्तित हो जाता है। हिम बढ़ने से आयतन बढ़ जाता है, जिसके कारण शैलें टूट जाती हैं। तो ये भी एक इसी प्रकार का है कि शैलों की जो भी चट्टान है उनके बीच में जो जगह है उसमें पानी भर गया, फिर वो पानी बर्फ़ बन गया तापमान घटने से, और वो बर्फ़ बना तो वो अपनी जगह थोड़ा और विस्तृत करेगा, बढ़ाएगा। ऐसा करने से बार बार पत्थर टूट जाते हैं, ठीक है। अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्या है? तीव्र संचलन प्रक्रिया क्या है एवं यह कितने प्रकार से घटित होती है? तो आर्द्र जलवायु प्रदेशों में मंद या तीव्र वनस्पतिहीन ढालों पर जो जलयुक्त मिट्टी या गाद का तेजी से खिसकना तीव्र संचलन कहलाता है। तीव्र संचलन क्या है? आर्द्र जलवायु जो प्रदेश होते हैं ना, जहाँ पे मंद वनस्पतिहीन ढाल उपयुक्त हो तथा जलयुक्त मिट्टी हो, जिसके कारण वो मिट्टी तेजी से खिसक जाती है, तो इस प्रक्रिया को ही तीव्र संचलन कहते हैं, यानी बहुत तेज़ी से उसका अपक्षय हो रहा है। यह प्रक्रिया कई तरीके से होती है। अवसर्पण, जब संतृप्त पदार्थ पहाड़ी ढालों पर सीढ़ी बनाते हुए सांप की तरह नीचे खिसकते हैं तो यह अवसर्पण कहलाता है। जैसे कि नाम में ही लास्ट में क्या आ रहा है, सर्पण, तो आप समझ जाइए कि सांप की तरह सीढ़ी बनाते हुए नीचे खिसकते हैं। तीसरा है कीचड़ प्रवाह। बहुत अधिक मात्रा में जब अपक्षय होता है तो भारी वर्षा के कारण, जैसे मान लीजिए बहुत अधिक मात्रा में अपक्षय हुआ, ठीक है, बहुत अधिक मात्रा में यहाँ पर किसी स्थान पर अपक्षय हुआ, बहुत सारे हो गए, मिट्टी ही है ना अपक्षय। जब पानी बरसेगा तो ये कीचड़ का रूप ले लेंगे और फिर तेज़ी से ये कीचड़ नदी, घाटी, ढालों से बहने लगेगा और यह घटना बहुत विनाशकारी सिद्ध होती है। तीसरा है मलबा अवधाव। यह प्रक्रिया तीव्र ढालों पर होती है जिसमें मलबा चट्टान के टुकड़े कीचड़ प्रवाह से भी तेज गति से नीचे आते हैं। अगर ये चट्टान के टुकड़े हैं छोटे-छोटे और इनका अपक्षय होगा तो ये ढाल पे से बहुत जल्दी से नीचे आ जाएंगे ना, इनकी स्पीड बहुत तेज़ होगी, जिससे किसी नीचे किसी जीव को चोट भी लग सकती है और भी चीज़ें होती हैं। अपक्षय मृदा निर्माण को किस तरह प्रभावित करते हैं? चट्टान के अपक्षय से जो प्राप्त पदार्थ मृदा निर्माण के लिए एक आधार का कार्य करते हैं। तो जो अपक्षय हैं वे मृदा निर्माण को मतलब काफ़ी उनको बढ़ाने में सहायक होते हैं। अगर अपक्षय नहीं होता तो मृदा निर्माण भी कहीं ना कहीं नहीं होता, क्योंकि ये बहुत आवश्यक है अपक्षय होना। अगर एक चट्टान है और अगर इस चट्टान का अपक्षय ही नहीं होगा तो फिर मृदा का निर्माण कैसे होगा? तो चट्टान का अपक्षय होना मृदा निर्माण के लिए बहुत आवश्यक होता है। तो आज हम यहीं पे क्लास स्टॉप करते हैं, कल हम आगे कंटिन्यू करेंगे। अगर आपको कोई क्वेश्चन है इम्पॉर्टेंट जो आपको लग रहा हो कि मैंने रिलेटेड आपको इस क्वेश्चन से कुछ भी नहीं समझाया, तो आप पूछ सकते हैं कमेंट में और बताइएगा कि ये क्वेश्चन सेशन आपको कैसा लगा, इसे जारी रखा जाए कि नहीं। और आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। And thank you for all your support. Keep study, be happy. Okay, bye, take care.